वाह, डिलीशियस कोरियन नूडल्स कौन खाना नहीं पसंद करेगा, राइट? इसलिए जल्दी से जाके मेरे चैनल Trendy Unboxing को पहले सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ वो बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
हाय दोस्तों, welcome to my channel Trendy Unboxing. आज के इस video में हम बनाने जा रहे हैं कोरियन नूडल्स। सो सबसे पहले हम कढ़ाई पे तेल गरम करने को रख रहे हैं। थोड़े देर के लिए हम इसको ऐसे ही गर्म होने के लिए रखते हैं क्योंकि तेल बहुत गर्म होना चाहिए। Then कढ़ाई में हम डालेंगे कटी हुई अदरक। इसके बाद हम डालेंगे सब्जी। तो आपके पास अगर सब्जी है जैसे कि कैप्सिकम, ऑनियन, गाजर, कॉलीफ्लावर, तो आप डाल सकते हैं। आप देख सकते हो मैंने अभी डाला है कैप्सिकम। उसके बाद हम डालने वाले हैं बारीक कटा हुआ गाजर। आपको इसके अंदर बहुत ज़्यादा बड़े गाजर के पीसेस नहीं डालने हैं, तो छोटे ही पीसेस डालने हैं। और उसके बाद मैंने डाला है ऑनियन। तो आप देख सकते हो दोस्तों, जो ऑनियन मैंने कट करके डाला है वो बिल्कुल छोटा नहीं, वो बड़े पीसेस मैंने उसके डाले हैं यहाँ पर। अभी हमको इस सारी सब्जियों को अच्छे से रोस्ट करना है। आप इनको हाई फ्लेम पर भी फ्राई कर सकते हो। आपको इंश्योर करना है कि वो ज़्यादा कुक ना हो पाए, क्योंकि हमको वो क्रिस्पीनेस भी चाहिए नूडल्स खाते समय।
अच्छे से फ्राई होने के लिए हम इसको ऐसे ही रखते हैं। और दोस्तों इंश्योर that आप इसको बार-बार
स्टर करते रहे। अभी हम इसके अंदर एक चम्मच बटर डालते हैं। आपके पास अगर बटर नहीं है तो भी चलेगा, पर बटर के वजह से उसको एक अच्छा सा टेस्ट आता है। Then हमको इसको अच्छे से अगेन स्टर करना पड़ेगा। इसको स्टर करने के बाद बटर का जो फ्लेवर है वो सब्जी में घुल मिल जाएगा। Then again हमको इसको थोड़ी देर के लिए ऐसा ही स्टर करना है और थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही पकने देना है।
अभी हम इसके अंदर डालेंगे Maggi मसाला मैजिक। दोस्तों Maggi मसाला मैजिक से इसके अंदर काफ़ी अच्छा मसाला का फ्लेवर आएगा। Then हम नेक्स्ट डालेंगे Maggi मसाला जो पैकेट के अंदर आता है।
सिंस मैं इस नूडल्स में दो Maggi के बिस्किट्स डालने वाला हूँ नूडल्स के, इसलिए मैं दो मसाला के पैकेट्स इसके अंदर एम्प्टी कर रहा हूँ। दोस्तों वो होने के बाद हमको इसको अगेन फिर से प्रॉपरली स्टर करना है। तो दोस्तों आपने देखा कि हमने पहले Maggi मसाला मैजिक डाला और उसके बाद दो Maggi noodles के जो मसाला है उसका पैकेट्स हमने इसके अंदर एम्प्टी किए हैं। Then हम इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस। Then हम डालेंगे एक चम्मच सोया सॉस और उसके बाद हमको डालना है एक चम्मच vinegar. Green chilli sauce, soya sauce और विनेगर डालने के बाद हमको अगेन इसको प्रॉपरली स्टर करना है। थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही स्टर कीजिए जिससे सॉस का फ्लेवर इसके अंदर आ जाए।
नेक्स्ट हम इसके अंदर डालेंगे पानी में बॉईल की हुई नूडल्स। नूडल्स दोस्तों आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी बॉईल की है और ये अच्छे से कुक हुई है। आपको इन नूडल्स को ओवर कुक भी नहीं करना है। नूडल्स डालने के बाद आपको इसको अच्छे से स्टर करना है और जो हमने मसाला के साथ और सॉस के साथ जो मिक्सचर बनाया है उसको अच्छे से नूडल्स के साथ मिक्स करना है। दोस्तों आप देख सकते हो मिक्स करने के बाद ये नूडल्स कैसे दिखते हैं। सो, दोस्तों हमारे कोरियन नूडल्स रेडी हो चुके हैं। तो इसको मैं जल्दी से एक प्लेट में निकालता हूँ और आपको दिखाता हूँ कैसे दिखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे कोरियन नूडल्स कुछ ऐसे दिखते हैं। ये हमारे कोरियन नूडल्स है जो बहुत स्पाइसी है। दोस्तों इन टर्म्स ऑफ टेस्ट ये बहुत अच्छे हैं। दोस्तों जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ वो बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो आपने अभी देखा कि कितने आसान तरीके से हम घर पे ही कोरियन नूडल्स बना सकते हैं, वो भी स्पाइसी कोरियन नूडल्स, वो भी Maggi मसाला नूडल्स को यूज़ करके। आप इस कोरियन नूडल्स को डेफिनेटली घर पे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये कोरियन नूडल्स कैसे लगे। और अगर आपको ये कोरियन नूडल्स की रेसिपी पसंद आई है तो जल्दी से जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वो बेल आइकॉन दबाना ना भूलें और इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। Thank you.